V. Shantaram जी के साथ भी आपने काम किया है।
जी हाँ, मैंने किया ना, उनके चार पिक्चरें मैंने की और एक पिक्चर में तो उन्होंने मुझसे एक्टिंग कराई है, मैंने डॉक्टर का रोल अदा किया है। उस वक्त आलम शबाब था, अब तो कहाँ है कि वो दिन कहाँ से लाऊं मैं अहद शबाब के, एक धूप थी जो साथ गई आफताब की।
कुछ हमें बताइए v. Shantaram जी के बारे में।
Shantaram जी वही शायरी के आशिक थे और मुझे जब उन्होंने सुना कि एक ब्रज भाषा में पिक्चर बन रही है झनक झनक पायल बाजे, तो उनकी नज़र मुझ पर गई कि भाई मैं राजस्थान का रहने वाला हूँ, मुझे ब्रज भाषा टाइप की शायरी चाहिए जिसमें अमीर खुसरो का रंग झलकता हो, इस ढंग की। और वो डांसिंग पिक्चर थी, बड़ी मुश्किल पिक्चर थी। गोपी कृष्ण हीरो थे, संध्या जी हीरोइन थी। तो उन्होंने कहा भाई हसरत जी को बुलाओ, लेकिन हमारे यहाँ पैसे जो हैं वो बहुत कम दिए जाते हैं। मैंने उसको कबूल किया कि जी आप जो दे देंगे, लेकिन आप अच्छे director हैं और अच्छा पिक्चराइजेशन करते हैं और बड़े खूबसूरती के साथ उसको निभाते हैं। जो मैं कागज़ पे लिखता हूँ वो पर्दे पे आप दिखा देते हैं, मैं ज़रूर करूँगा, आप फिक्र मत कीजिए। तो उन्होंने मुझे बुला ली।
आप समझते हैं कि Shantaram जी को खोकर हमने इंडस्ट्री का कोई बहुत बड़ा निर्देशक खोया है?
जी,
v. Shantaram जी को खोकर हमने इंडस्ट्री का बहुत बड़ा निर्देशक को खोया है।
हाँ,
एक director, बहुत बड़ा director चला गया है हमारे बीच में।
हाँ, सच्ची बात नहीं, वो तो Shantaram, वो जितने भी लोग अभी चले गए हैं हमारी इंडस्ट्री से, या हमारी यूँ समझिए कि उसकी बदकिस्मती है। Shantaram जी हैं, राज कपूर जी हैं, गुरुदत्त जी हैं, आप देखिए ना कैसे कैसे लोग, कैसे कैसे director चले गए। अमिया चक्रवर्ती हैं, लेकिन कैसे कैसे लोग चले गए, बड़े तो बड़ी कमी महसूस हुई। खुदा ऐसा पैदा करेगा तो लोग पैदा होंगे, नहीं तो बड़ा मुश्किल है। जो एक आदमी चला गया, तो मेरा एक शेर है कि जो शख्स खो गया वो दोबारा नहीं मिला, जो शख्स खो गया वो दोबारा नहीं मिला, वरना मुझे जहान में क्या क्या नहीं मिला।
हमारी याद आएगी।